आज पुलिस मुख्याले जैपर में महानदेशक पुलिस राजस्थान मुहनलाल लाथर ने राजस्थान पुलिस अलंकरन सम्हारों में जिला पुलिस अधीशक धरमेंद्र सिंग को उत्कृष्ट सेवा के लिए डीजीपी डिस्क से किया सम्मानित बाडी में शिक्षक संग एकीकरत ने तबादलो के लिए की बैठक जैपर में होने वाले आनुलन में बाडी से भी शिक्षक भाग लेंगे बाडी धोलपुर शिक्षक संग एकीकरत की आज तृटिए श्रेणी शिक्षक इस्थानतरण को लेकर राजक्या उच माधियम एक स्कूल बाडी में बैठकायोज़त की गई जिसमें सिर्फ एक मांग तृतिय श्रेणी शिक्षक इस्थान तरण को लेकर चर्चा हुई जिला समस्थापक चंदरभान चौधरी ने बताया कि राजस्तान सरकार द्वारा इसी कार्यकाल में व्याख्यता वरिष्ट अध्यापकों के इस्थान तरण किये गए थे राकेश प्रजापती ने बताया कि राजस्तान शिक्षक संग एकिकरत का धोलपुर में 19 अक्तूबर में विशाल धरना प्रदर्शन है जिसमें हजारों शिक्षक जटेंगे और धोलपुर से भी सैकडों शिक्षक भाग लेंगे इस बार आनुलन बहुत बड़े पैमाने पर होगा राज्रस सरकार से तृतिय शिक्षक स्थानतरन करवा करही दमनेंगे बैचा को डॉक्टर विरेंद्र यादव दिलप चाहर ने भी संभूधत किया इस अफसर पर चंद्रभान चौधरी विरेंद्र यादव राकेश प्रजापती टीकम सिंग दिलप चाहर प्रदेश अध्यक्ष के स्वागत में उम्रे युवा राजस्थान प्रदेश के सुदूर पूर्वी शेतर में उतर प्रदेश और मध्यप्रदेश की बीच चमला अंचल मिवसे रंचोड नगरी के नाम से प्रसद धूलपुर शहर पहुँचने पर बारतिय जंता युव प्रदेश अध्यक्ष हमांचु शर्मा का युवा मोर्चा कारेकरताओंने गर्मजोशी के साथ स्वागत किया हमांचु शर्मा के राजस्थान बॉडर में प्रवेश करते ही युवा कारेकरताओने फूल मालाओं से लाद दिया और धूलपुर शहर पहुँचने तक रास पुर संभाग प्रभारी एवं युवा मोचा प्रदेश अध्यक्ष रामकेश मेना युवा मोचा जिला प्रभारी धूलपुर सुरेंद्र सांतरुक का स्वागत किया गया कारिकरम में बोलते हुए प्रदेश अध्यक्ष हमांचु शर्मा ने कहा कि राजस्तान में आज अल्पमत की सरकार सतना में बैठी हुई है कारिकरम में पधारे हुए सभी युवा साथियों को जिला उपाध्यक्ष कमल पहाडिया वे मोचा जिला अध्यक्ष भूपेंद्र घुरयया ने आभार प्रकट करते हुए धन्यवाद दिया कारिकरम में प्रमुक रूप से जिल जिला मंतरी विने परमार मंडल प्रभारी विजित्यागी अल्प संख्यक मोचा अध्यक्ष सगीर खान शावने जिला काराले मंतरी नदकिशोर शुकला जिला मीडिया प्रभारी मुकेश सकसेना पूर्व सरपंच बहादुर सिंग जाट युवा उद्योक पती गुरविं दोलपुर में परिवहन विभाग ने उड़न दस्ते से मारपीट करने वाले एक आरूपी को कुतवाली पुलिस ने गिरफतार कर लिया है आरूपी ने शराप की नशे में अपने साथियों के साथ मिलकर परिवहन विभाग के दो गाड़ों से मारपीट की थी और चालान ब लगातार दबश की कारिवाही कर रही है जला कलेक्टर ने किया मनरेगा कारियों का निरिक्षन दोलपुर में जला कलेक्टर रनील कुमार अगरवाल ने पंचाय समीती दोलपुर की ग्राम पंचायतों में मनरेगा यूजन अंतरगर चल रहे कारियों का बुदवार को निरिक्षन किया उन्होंने पंचाय समय ती धोलपुर की ग्राम पंचायद बसई सामन्ता मैनर एवं हुसेनपुर बांच से निकलने वाली पुगली मैनर में चल रहे मनुरेगा कारियों को निरिक्षन कर आवशक निरिक्षन के दौरान जिला कलेक्टर ने कारियों का बोर्ड सही स्थान पर लगाने कारियों की टास्क एवं कारिय का माप समय समय पर चौक करने के भी निर्देश दिये। लगाने कारियों की टास्क एवियनता नरेगा बिजे लाल धूलपूर विकास अधिकारी रांकुमार सहित अन्य अधिकारी साथ रहे। जिला प्रभारी संतोष शर्मा बाड़ी के पद अधिकारी राजू समधिया और भूलपंडित रीचरी और सभी सदस्य माजूद रहे। राम राम किसन वईया राम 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 वईया आओ यो बताओ को अब की खातवीज कांते लें यार। अरे यार जब अपनों दुवे खातवीज बंडार खुलेगा हुए तो कितों अंतते क्यों लेंगे। बहां बढ़िया तो रेट मिल लई है और सक कंपनीनी की वेराइटी मिल लई है और बरोसे बंदा आदमी है। राजा खेडा रोड पेते जो तकावली मोड होतो है गो नहीं भाई दुवे खातवीज बंडार खुलेगा हुए तो अब की वहिया हम तो दुवे खातवीज बंडार पेती ले रहे हैं। तू गता। पर पुत तो सब ठीक है यार पर दुकान तो नहीया वैया। जह बात तो बिलकुर तो नहीया है। पर तो नहीं पत वह होनी चाहिए कि बिन के मोड़ेग ने करसी विश्य में भाई लगाई करी है। और बनवारी बोवरे मनीराओं के पुरावाईने को एक मोडा क्रसी विवाग में सरकारी नोकर होए और बिनको मोडा एक खातवीज की कंपनी में बड़ी पोश्ट पे लगऊ है तो मियो कैवो तो जी है के बिने दूसरे इनते जादा खेती बाड़ी के बारे में आदनी खेती के बारे में जादा जानकारी है ठीक है भईया तो अब हम महितने लेंगे और अब की तो दूबे खातवीज वंडार पर ही चलेंगे ठीक है भई या बिलकुल संग ही चलेंगे दूबे खाद भी जवंडार राजा खेडा रोड तगावली मोड धोलपूर सतीस दूबे मनीराम का पूरा अधिक जानकारी के लिए संपर्क करे 961 सुनने सुनने 79 879 पे बाजारों में उंडी भीड़ बने जाम के हालाद सर्मतुरा कजबे में आज करवचोत त्योँहार को लेकर बाजारों में खासी भीड उंडी जससे जाम जैसे हालाद बंते होए नजराय और पैदल निकलने वाले लोगों को भी बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ा आपको बता दे कि त्यूहार को लेकर के कजबे के हॉस्पिटल मार्ग पंजाब नाशनल बांक मार्ग नाली बाज़ार में दो पहिया वहांचालकों के द्वारा अपने वहानों को सड़क के किनारे आडार तरचा खड़ा कर दि करवाचौत को लेकर बाजार हुए गुलजार दुकंदारों के खिले चहरे दूलपुर जिले भर में इन दिनों करवाचौत पर्व को देखते हुए हजारों में खासी भीड उमड रही है जिससे दुकंदारों के चहरे खिले हुए नजर आ रहे हैं आपको बता दे कि पूरी तरह से बुक नजर आ रहे हैं वहीं ब्यूटी पालर संचा अलग भावनर शर्मा ने बताया कि इस बार त्योहान को लेकर के ग्राहक पहले से अधिक आ रहे हैं तो सराफा दुकंदार संचे सूनी ने बताया कि करवा चौत पर इस बार पायल एवं बिश्या की ग्राह को की द्वारा अधिक दिमान की जा रही है सरमतुरा से विश्नु सोनी की रिपोर्ट एवं दिव्यांग जन सभी वर्गों के इच्छुक व्यक्ती स्वरोजगार हेतू रिण प्राप्त करने के लिए आवेदन भरने के लिए आवेदक अपने साथ जाती प्रमाण पत्र आई प्रमाण पत्र जनाधार कार्ड आधार कार्ड राशन कार्ड जनाधार लिंक बैं अनुजा निगम कमरा नंबर 18 अलेक्टरेट धोलपुर से संपर्ख कर सकते हैं। सफीश दूबे एक बार सेवा का मौका जरीर दे। धोलपुर के एक उतवाली थाना शेत्र के पठपरा महले में मंगलवार रात को एक यूवक छट से गिर कर घायल हो गया। परीजन यूवक को गंभीर हालत में लेकर जला हस्पताल पहुंचे जहां इलाच के दौरान उसने दम तोड़ दिया। पुलिस ने भुदवार को शवका पोस्ट मौटम करवा कर परीजनों को सौप दिया। पुलिस हाथसे के कारणों की जांच में जुटी है। टाउन चौकी प्रभारी S.I. विरेंद्र शर्मा ने बताया कि शेरु पुत्र हरी सिंग निवासी पठपरा मोहला बीती राज शराप के नशे में धुत्त होकर घर आया था। उसकी मौत हो गई। कारियों से मिले निर्देश के बाद जैपुर से जील सुप्रीडेंडेंडन गोवन सिंग सोमवा रात को धूलपुर पहुँचे थे और उनके नितरत्व में देर रात को जील की तलाशी ली गई। सुप्रीडेंडन के निरिक्षन के दौरान जैपर से आई टीम को बैरिक नमबर दो और पांच के बाहर चार मोबाइल मिले हैं। तीन मोबाइल में सिम लगी हुई थी धौलपुर जैल की सुप्रीडेंडन ट्रामफतार शर्मा ने बताया कि धौलपुर जैल में बैरिकों के बाहर मिले मोबाइल किसके हैं इस बात की जांच कराने के ने कुतवाली थाने में रिपोर्ट दर्च कराई है। कर दो में अन्या है।